अभी तक हम लोग पहले चैप्टर के अध्याय में ऊर्जा के स्रोत, ऊर्जा के स्रोत में हमने सिस्टम को जाना, प्योर सबस्टेंस को जाना, कार्यकारी पदार्थ को जाना, थर्मोडायनेमिक सिस्टम को जाना, थर्मल इंजीनियरिंग को जाना, इन सारे चीज़ों को हम कवर कर चुके हैं, इन सारे टॉपिक्स को हम कवर कर चुके हैं। और थर्मोडायनेमिक सिस्टम के बारे में भी हमने बता चुका है आप लोगों को। इसके पहले वाले B M C E first part के वीडियो में जिन्हों जिसको नहीं पता है वो एक बार उस वीडियो को चेकआउट कर लेगा, उसे सारी चीज़ें मिल जाएंगी। लेकिन एक बार फिर मैं हल्का सा आप लोगों को ओवरव्यू कर देता हूँ, रिव्यू कर देता हूँ सारी चीज़ों को। जैसे हम बात करने जा रहे हैं अब थर्मोडायनेमिक सिस्टम की, तो थर्मोडायनेमिक सिस्टम क्या होता है इसे जान लेते हैं। जिस निर्धारित क्षेत्र या स्थान के अंतर्गत, मतलब जहां जो क्षेत्र निर्धारित होगा उसी स्थान या उसी निर्धारित क्षेत्र के अंतर्गत अगर ऊष्मागतिकी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, ऊष्मागतिकी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, तो उस निर्धारित क्षेत्र या स्थान को ही निकाय कहते हैं। ठीक है, तो बेसिकली आप लोग समझ चुके होंगे। चित्र एक दशमलव एक, वन पॉइंट वन को अगर आप देखें तो डॉट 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 पूरा एक रेक्टेंगुलर बना हुआ है। उस रेक्टेंगुलर के अंतर्गत एक गोल सा गोला खींचा गया है, ठीक है, रफली गोला खींचा गया है, सर्किल खींचा गया है। उस सर्किल में आप देखिए हिंदी में लिखा होगा निकाय और इंग्लिश में लिखा होगा सिस्टम। तो ये जो घेरा हुआ है ये क्या है, हमारा थर्मोडायनेमिक सिस्टम है। इसी सिस्टम के अंतर्गत हम ऊष्मागतिकी क्रियाओं का अध्ययन करते हैं, इसी को हम क्या बोलेंगे, ऊष्मागतिकी सिस्टम, थर्मोडायनेमिक सिस्टम। और इस सिस्टम को जिससे घेरा गया है, जो लाइनिंग आई हुई है देखिए, उसको दर्शाया गया है सीमा से। किससे? सीमा या फिर बाउंड्री से। तो ये हमारा क्या हो गया, सीमा हो गया। और सीमा के अंतर्गत ऊष्मागतिकीय क्रियाओं का अध्ययन किया जा रहा है, तो हम इसे क्या बोलेंगे, थर्मोडायनेमिक सिस्टम। और इस सीमा के बाहर, इस बाउंड्री गोल वाली जो सर्किल रफली खींची गई है, उसके बाहर जितनी भी चीजें आएंगी वो सब क्या हो जाएंगी, सराउंडिंग। ठीक है, अब हम जानते हैं कि सीमा का मतलब क्या है, बाउंड्री क्या है। वैसे मैं आप लोगों को ये सारी चीजें बता चुका हूं, लेकिन फिर से एक बार जानते हैं। जिस वास्तविक या बिंदुदार रेखा के द्वारा निकाय घिरा रहता है, जिस वास्तविक मतलब रियल लाइन या फिर बिंदु बिंदु लाइन के द्वारा निकाय जो हमारा क्या होता है, घिरा रहता है, निकाय को एक घेर देते हैं कि नहीं ये ये घेर दिया गया है और ये जो है इसी के अंतर्गत होगा। तो वो जो घेरा जाता है, जिस भी वजह से, जिस चीज से, बिंदु से, लाइन से या किसी भी वजह से उसे चिन्हित किया जाता है कि यहाँ पे ऊष्मागतिकीय क्रियाएं का अध्ययन होगा, तो जिस चीज से वो घेरा जाता है, जो घेरा है वही क्या होता है, हमारा सीमा होता है। जैसे जमीनों को आप क्या करते हैं, बाउंड्री वाल चलाते हैं। बाउंड्री वाल चला करके आप बताते हैं कि नहीं, ये जो बाउंड्री वाल से घेरा हुआ है ये हमारी क्या है, ये हमारी जमीन है। तो जो बाउंड्री है ठीक वही चीज है सीमा, और उसी सीमा के अंतर्गत अगर ऊष्मागतिकीय क्रियाओं का अध्ययन किया जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, थर्मोडायनेमिक सिस्टम हो जाएगा, निकाय हो जाएगा, ठीक है, और वो सीमा हो जाएगी, ठीक है। ये जो सीमा है बाबू, ये जो बाउंड्री है, ये परमानेंट बाउंड्री नहीं होती है। जैसे ईंट की आपने बाउंड्री जोड़ दी, ये क्या है, परमानेंट हो गया। अब उसको अगर आप रिप्लेस करोगे तो क्या हो जाएगा, तोड़ना पड़ेगा, तब फिर से जोड़ना पड़ेगा। तो ये क्या है, मतलब ये थोड़ा दूर भी हो सकता है, थोड़ा पास भी किया जा सकता है। अकॉर्डिंग टू हमारे ऊष्मागतिकी क्रियाओं के अनुसार हम क्या कर सकते हैं, सीमा को बदल सकते हैं। सीमा क्या होगी, बदल सकती है। सीमा कभी आगे बढ़ सकती है, सीमा कभी पीछे बढ़ सकती है, थर्मोडायनेमिक्स के अंतर्गत, ऊष्मागतिकी के अंतर्गत। इसका दूसरा डिफिनीशन देख लीजिए। यह आवरण, सॉरी, वह आवरण जो निकाय के क्षेत्र या स्थान को चिन्हित करता है, सीमा कहलाता है। देखिए आवरण मतलब क्या होता है, मतलब घेरना, मतलब जिस चीज से हम क्या किए हैं, घेरे हैं, क्षेत्र या स्थान को चिन्हित किया है, वही क्या कहलाता है, सीमा कहलाता है। अब देखिए दूसरा टॉपिक हमारा क्या है, परिवेश। परिवेश को आप एक और शब्द से कह सकते हैं परिस्थान। परिस्थान, परिवेश कहिए, परिस्थान कहिए, इंग्लिश में सराउंडिंग कह लीजिए, ठीक है, एक ही चीज है। तो मैंने अभी आपको चित्र 1.1 में आप देखेंगे, चित्र 1.1 में मैंने आपको समझाया है कि जो निकाय है, सिस्टम जो हमारा है, उसको जो घेरा है वो बाउंड्री हो गया, और घेरे के आवरण के अंतर्गत जो हमारे स्थान या क्षेत्र हैं वो क्या है, सिस्टम है, थर्मोडायनेमिक सिस्टम है। और इस सीमा के बाहर जितनी चीजें हैं वो सारी चीजें क्या है, हमारा सराउंडिंग है, क्या है, परि-, परिस्थान है, परिवेश है, ठीक है। अब देखिए अगर सराउंडिंग इसमें से चित्र 1.1 में, तो बाउंड्री के बाहर जितनी भी चीजें कवर की जा रही हैं, जितनी भी चीजें आ रही हैं, वो सब क्या है, वो सब क्या है, वो सब सराउंडिंग के अंतर्गत आएगा, परिवेश के अंतर्गत आएगा, परिस्थान के अंतर्गत आएगा। तो परिस्थान इसी को कहते हैं।
अब इसका हम डिफिनीशन पढ़ लेते हैं। किसी निकाय की परिसीमा के बाहरी भाग को परिस्थान कहते हैं। देखिए डिफिनीशन भी वही कह रहा है, किसी भी निकाय की परिसीमा के बाहरी भाग मतलब सीमा के बाहरी भाग, किसी भी निकाय, तो चित्र दशमलव एक दशमलव एक में देखेंगे कि किसी भी निकाय, सिस्टम क्या है, गोल सा ये जो मैंने दिखाया रफली सर्किल खींचा गया है, इसके बाहरी परिस्थान के परिसीमा के बाहरी भाग को क्या कह रहे हैं हम लोग, परिस्थान, परिवेश या सराउंडिंग कह रहे हैं। अब देखिए परिस्थान में निकाय में, परिस्थान में निकाय से या निकाय में परिस्थान से कार्यकारी पदार्थ के द्रव्यमान और ऊर्जा का आदान प्रदान होता है। ठीक है, कहने का मतलब ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है, लेकिन पर ये समझ लीजिए क्या कहना चाह रहा है। सराउंडिंग का डिफिनीशन, सराउंडिंग की परिभाषा, परिस्थान में निकाय से, परिस्थान में, परिस्थान मतलब कि सराउंडिंग, सराउंडिंग की बात की जा रही है, जो बाउंड्री के बाहर जितनी भी सारी चीजें उनकी बात की जा रही है। तो निकाय से या निकाय में, मतलब कि निकाय से, निकाय से मतलब निकाय के अंदर से या फिर परिस्थान में से, मतलब कि बाहर से, सराउंडिंग में से, ठीक है, कार्यकारी पदार्थ के मतलब जो वर्किंग सबस्टेंस है, ठीक है, के द्रव्यमान और ऊर्जा का आदान प्रदान होता है। मतलब क्या है, द्रव्यमान, मास या और ऊर्जा यानी कि एनर्जी, मास और एनर्जी का सराउंडिंग से या फिर सिस्टम से हमारे क्या होगा, आदान प्रदान होता रहता है। ठीक है, ये था हमारा परिवेश या परिस्थान। अब देखिए आप लोग आ गए अब सिस्टम पे, जो थोड़ा सा मैंने ओवरव्यू किया होगा पहले वीडियो में, अब उसके बारे में गहराई से हम जानेंगे। इसमें देखिए निकाय के प्रकार, निकाय के प्रकार, जो सिस्टम हमारा है, जो सिस्टम हमारा है, ठीक है, उनके प्रकार, टाइप्स ऑफ सिस्टम। तो उष्मागतिकीय जो हमारा है, उष्मागतिकीय निकाय जो है हमारा, वो बेसिकली जनरली तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। पहला ओपन सिस्टम, दूसरा क्लोज सिस्टम, तीसरा आइसोलेटेड सिस्टम। ठीक है, ओपन सिस्टम को हम लोग हिंदी में बोलते हैं खुला निकाय। ओपन मतलब खुलना, सिस्टम मतलब निकाय। ओपन सिस्टम का मतलब हुआ खुला निकाय, मतलब कि उसमें द्रव्यमान आए बाहर से, परिवेश से, सराउंडिंग से, या ऊर्जा आए, या निकाय से जाए, या बाहर से आए, खुला निकाय इसी को कहते हैं। मतलब आदान प्रदान हर चीजों का हो रहा है वहां पे, तो क्या है वो खुला सिस्टम है। अभी मैं इसको पूरा अच्छे तरीके से समझाऊंगा, बस इतना ही जानिए।
और क्लोज सिस्टम, क्लोज सिस्टम मतलब कि क्या है, बंद निकाय। क्या है, बंद निकाय, मतलब वहां पे आपका द्रव्यमान का क्या होगा, आदान प्रदान नहीं होगा। कार्य, द्रव्यमान और ऊर्जा का आदान प्रदान नहीं होगा, लेकिन आपका कार्य का आदान प्रदान होगा। ठीक है। एक होता है तीसरा हमारा क्या है, आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड सिस्टम को हम लोग हिंदी में बोलते हैं परिगामी। आइसोलेटेड सिस्टम जो है हमारा, आइसोलेटेड सिस्टम हमारा क्या है, तीसरा है। ठीक है, आइसोलेटेड सिस्टम को हम लोग बोलते हैं क्या, हिंदी में बोलते हैं विलगित, विलगित, विलगित निकाय। क्या बोलते हैं हम लोग, विलगित निकाय। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे, इसमें पढ़ेंगे, किसको पढ़ेंगे हम लोग, हम लोग पढ़ेंगे अब बंद निकाय के बारे में। पहला हम लोग जानेंगे क्लोज्ड सिस्टम के बारे में। ठीक है, तो हम लोग क्या पढ़ेंगे अब, बंद निकाय के बारे में। तो बाबू देखिए डिफिनीशन इसका देखिए, बंद निकाय वह निकाय है, बंद निकाय वह निकाय है जिसमें ऊर्जा, उष्मा तथा कार्य के रूप में परिवेश से स्थानांतरित होती है। ठीक है, बंद निकाय वह निकाय है जिसमें ऊर्जा, उष्मा तथा कार्य के रूप में परिवेश से स्थानांतरित होती है। मतलब तीन चीजों की मैंने बात की, सिर्फ ऊर्जा की बात की, उष्मा की बात की, कार्य की बात की। मतलब एनर्जी, हीट, वर्क। ठीक है, एनर्जी, हीट, वर्क हमारा किससे आ रहा है, परिवेश। मतलब कि चित्र एक दशमलव एक में देखेंगे परिवेश हमारा चारों तरफ है, सराउंडिंग से हमारा स्थानांतरित हो रही है। ठीक है, परंतु द्रव्यमान हमारा क्या होता है, स्थानांतरित नहीं होता। द्रव्यमान मतलब मास, मास हमारा क्या होता है, ट्रांसफर नहीं होता है। अब आगे देखिए, निकाय के अंदर का द्रव्यमान समान व निश्चित रहता है। निकाय के अंदर जो चीज हम रखेंगे उसका जो हमारा द्रव्यमान होगा, द्रव्यमान का मतलब है कि मास, उसका जो वो क्या होगा, समान होगा, मतलब समान मतलब होमोजीनियस होगा और कांस्टेंट होगा। कांस्टेंट का मतलब निश्चित रहता है, निश्चित है, मतलब जितना द्रव्यमान हमने रखा था उतना ही द्रव्यमान वहां पे है। निकाय से परिवेश की ओर नहीं गया, ना ही परिवेश से निकाय की ओर आया द्रव्यमान, जितना हमने रखा था निकाय में उतना निश्चित है, कांस्टेंट है, ठीक है। तथा आयतन बदलती, आयतन बदलती परिसीमा के कारण बदल सकता है। हमारा आयतन जो है, आयतन, आयतन देखिए परिसीमा बदल सकता है। अगर अगर हमारा मास बदल रहा है, जो अंदर हमने द्रव्यमान रखा है, जो अंदर हमने द्रव्यमान या मास रखा है, अगर उसमें उसका आयतन बदल रहा है, अगर उसका वॉल्यूम बदल रहा है, वॉल्यूम बदल रहा है या आयतन बदल रहा है, तो हमारी जो परिसीमा है वो क्या हो सकती है, बदल सकती है। जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को सराउंडिंग के डिफिनीशन में या फिर बाउंड्री के डिफिनीशन में मैंने आपको दोनों में बताया है कि जो हमारा चित्र दशमलव एक दशमलव एक में है, निकाय जो हमारा है, निकाय में हमने बोला अंदर क्या है, सिस्टम है। सिस्टम को जिस आवरण से या जिस बिंदु या जिस रेखा से घेरा गया है वो हमारी क्या है, सीमा है। और सीमा के बाहर जो डॉट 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 रेक्टेंगुलर में दिख रहा है वो सब क्या है, हमारा सराउंडिंग है, परिवेश है या फिर परिस्थान है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हमारी हैं, अगर सिस्टम के अंदर हमने द्रव्यमान रखा है एक निश्चित रूप में, एक द्रव्यमान बंद सिस्टम में, खुला है, क्लोज सिस्टम में द्रव्यमान हमारा निश्चित होता है और समान होता है, ठीक है। और उसका आयतन अगर बदलता है तो जाहिर सी बात है जब आयतन बदलेगा, आयतन का मतलब होता है कि length into breadth into height, मतलब कि उसका एल बी एच हमारा बदलेगा, यानी कि उसका रूप बदल रहा है, आयतन बदल रही है, तो जाहिर सी बात है कि उसका निकाय का जो सीमा है, परिसीमा है, बाउंड्री है, वो क्या होगी, बदल जाएगी, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम, इस द्रव्यमान का भौतिक रूप तथा रासायनिक कंपोजिशन बदल सकता है। अब देखिए, जो द्रव्यमान था हमारा, जो द्रव्यमान निकाय के अंतर्गत है, तो उसका भौतिक तथा रासायनिक कंपोजिशन बदल सकता है। अब हम वहां पे कर क्या रहे हैं, वहां पे हम निकाय के अंतर्गत हम किस चीज का अध्ययन करते हैं, निकाय के अंतर्गत हम उष्मागतिकी क्रियाओं का अध्ययन करते हैं, कौन-कौन से थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेसेस हो रहे हैं उनका क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, उष्मागतिकीय क्रियाओं का क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। तो जाहिर सी बात है, तो ऊष्मागतिकी हमारे जो क्रियाएं होंगी वो किस पे होंगी, मासेस पे होंगी, द्रव्यमान पे होंगी, और इनके होने के वजह से उसका आयतन भी बदल सकता है, उसका भौतिक मतलब फिजिकल स्ट्रक्चर भी क्या हो सकता है, बदल सकता है, तथा उसके रासायनिक कंपोजिशन भी बदल सकते हैं, मतलब केमिकल कंपोजिशन भी उसके बदल सकते हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं, एक द्रव वाष्पित हो सकता है, गैस का संघनन हो सकता है एवं उपस्थित अवयवों के बीच रासायनिक अभिक्रिया हो सकती है। इस प्रकार का निकाय आगे अब हम दिखाएंगे आप लोगों को। ठीक है।